Hello everyone, welcome to my channel. तो दोस्तों कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। टीवी सीरियल अनुपमा में माया का सच सबके सामने आ चुका है। छोटी अनु के बर्थडे पर माया ने अपने बीते कल के बारे में सब कुछ बता दिया है, जिसे जानकर लोग काफ़ी हैरान हैं। माया ने ये भी बताया कि जिससे उसने प्यार किया उसी ने उसे धोखा देकर बेच डाला। सालों तक वो उसी नरक में जीती रही और अचानक वो एक दिन प्रेग्नेंट हो गई और वो किसी भी हालत में अपनी बेटी को नरक में नहीं पालना चाहती थी, इसलिए उसने अनु को अनाथ आश्रम में छोड़ दिया, ये कहकर कि वो एक दिन आकर अपनी बेटी को लेकर जाएगी। लेकिन जब वो आने वाली होती है तो उसका एक्सीडेंट हो जाता है और अनुज अनुपमा छोटी अनु को घर ले जाते हैं। अनुज को अपने किए पर होगा पछतावा। चलिए ये भी आपको बता देते हैं कि कैसे पछतावा होने वाला है। आज के एपिसोड में आज देखेंगे कि माया की कहानी सुनकर सब हैरान होंगे और उसकी हिम्मत की दाद देंगे। यहाँ तक कि बा भी माया को थोड़ा सा दिलासा देगी, लेकिन बातों ही बातों में माया ये भी साफ कर देगी कि वो अपनी बेटी को लेकर जाएगी और अनुपमा अनुज इस बात से परेशान हो जाएंगे। बा अनुपमा से कहेगी कि वो अपनी बद्दुआ वापस लेती है और वो चाहती है कि छोटी अनु उससे कहीं दूर न जाए। अनुज को अपने किए पर पछतावा होगा और कहेगा कि उसे माया के साथ ढंग का बर्ताव करना चाहिए था, लेकिन वो किसी भी हाल में अपनी बेटी को माया को नहीं देगा। अनुपमा से माया कहेगी कि उसके पास तो सारे रिश्ते हैं, लेकिन माया के पास सिर्फ छोटी अनु है, इसलिए वो छोटी अनु को उसको दे दे। परितोष की जान खतरे में। दूसरी तरफ शाह परिवार में तोशु के रोज के कारनामों से घर वाले तंग आ गए हैं। चलिए ये भी आपको बता देते हैं, तोशु ने बाबूजी के कारखाने के पेपर्स वकील को दिए हैं ताकि वो उसमें अपना नाम जोड़ सके और ये बात वनराज का पारा बढ़ा देती है। तोशु गुस्से में सभी घर वालों को बुरा भला कहेगा और बदले में वनराज भी उसे घर से निकाल देगा। लेकिन इस बार यानी कि इसके बाद आते ही तोशु के हालात ख़राब होंगे और वो ज़मीन पर गिर पड़ेगा। आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि तोशु हॉस्पिटल में एडमिट है और ज़िंदगी के लिए अपनी जंग लड़ रहा है। वहाँ अनुपमा भी आती है और तोशु की ऐसी हालत देख वो परेशान हो जाती है। अनुपमा की ऐसी अपडेट देखने के लिए आपको क्या करना है, जुड़े रहना है हमारे साथ। Take care and bye bye.